हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में इन्वेस्टमेंट की मीनिंग, डेफिनेशन, Characteristics और ऑब्जेक्टिव को डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि इन्वेस्टमेंट क्या है। देखिए, आप इन्वेस्टमेंट क्यों पढ़ने जा रहे हैं, या ये जो भी पूरा पेपर होता है कि रिस्क को, सिक्योरिटीज़ को, ये सब पढ़ने का मतलब क्या हो गया। एक्चुअली होता क्या है, किसी भी पर्सन के पास अगर एक्स्ट्रा पैसे होते हैं, मतलब उसके सारे खर्चों को ख़त्म करने के बाद उसके पास कुछ सेविंग्स होती है ना, तो वो पर्सन यही चाहता है कि उसकी जो सेविंग्स है ना सिर्फ उतनी ही ना रह जाए जितनी है। मतलब अगर आपके पास हंड्रेड रुपीज़ की सेविंग है तो आप कभी नहीं चाहोगे कि मेरी हंड्रेड रुपीज़ की सेविंग हमेशा हंड्रेड रुपीज़ ही रहे। आप हमेशा यही चाहोगे कि ये मेरी हंड्रेड रुपीज़ की सेविंग्स ना डबल हो जाए या हंड्रेड रुपीज़ से ज़्यादा हो जाए, मतलब उसमें कुछ ना कुछ एडिशन आप चाहोगे। उस एडिशन को चाहने के लिए आपको कुछ काम करना पड़ेगा और एक्चुअली उसी हंड्रेड रुपीज़ को डबल करने के लिए आप जो भी काम करते हो, जहाँ भी इस चीज़ को आप इस हंड्रेड रुपीज़ को लगाते हो जिससे कि आपके पैसे डबल हो जाए या एक्स्ट्रा मिल जाए, उसी को हम कहते हैं इन्वेस्टमेंट, राइट। और हर एक पर्सन अपनी सेविंग्स को डबल या एक्स्ट्रा करना चाहता है, यही आप इन्वेस्टमेंट है। अब प्रॉब्लम क्या होती है कि हम ये पढ़ ही क्यों रहे हैं, क्योंकि आप सेविंग्स उतना नहीं रखना चाहते हो, आप उसको एक्स्ट्रा करना चाहते हो। उसके लिए आपको जानना पड़ेगा कि क्या तरीके हैं जिनके थ्रू हम इन चीज़ों को कर सकते हैं, हमारे पास क्या अल्टरनेटिव्स हैं, और अगर हम इस तरह से इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो मेरा ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए, हम क्यों करना चाह रहे हैं, क्या रीजंस हैं उसके पीछे, हमारे पास कितने ऑप्शंस हैं, हमें उन ऑप्शंस को ऑप्ट करते वक्त क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए, किस तरह के अल्टरनेटिव्स अवेलेबल हैं, इन सारी बातों को एनालिसिस करना पड़ता है और इसी वजह से हम ये सब कुछ पढ़ने जा रहे हैं। क्लियर है? तो अगर इन्वेस्टमेंट को सिंपल लैंग्वेज में कहते हैं तो इन्वेस्टमेंट मतलब क्या हो गया, अपनी मनी को इन्वेस्ट करना। आप अपने पेरेंट्स को भी देखेंगे ना तो उनके भी, अगर वो सैलरीड पर्सन भी हैं, अगर इवन सैलरीड पर्सन है तो भी उनकी सैलरी में से सारे खर्चों को ख़त्म करने के बाद जो उनकी सेविंग्स बचती होगी ना, वो उसको घर में नहीं रखते होंगे। वो क्या करते होंगे, अगर बैंक में भी अकाउंट में है तो भी वो उससे क्या खरीदना चाहेंगे, एफडी खरीदेंगे, पीपीएफ खरीदना चाहेंगे, आरडी में पैसे लगाएंगे। कुछ के पेरेंट्स शेयर्स में, म्यूचुअल फंड्स में, इस तरह के ऑप्शंस में पैसे लगाते हैं। क्यों? क्योंकि वो चाहते हैं कि जो उनका बचा हुआ पैसा है ना वो हमेशा उतना ही ना रहे, उससे ज़्यादा हो जाए। उसको उससे ज़्यादा करने के लिए ये सारे तरीकों में कोई भी तरीका वो ऑप्ट करके अपने पैसों को एक्स्ट्रा करना चाहते हैं। Actually that is a investment. और आप प्रैक्टिकल लाइफ में भी देख रहे हो, सबके सब इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं, राइट। तो इन्वेस्टमेंट है क्या चीज़? तो इन्वेस्टमेंट को हम ऐसा डिफाइन करते हैं कि जो भी करंट फाइनेंशियल रिसोर्सेज है उसको इस तरह से यूज़ करना कि वो ये कमिट करे कि फ्यूचर में वो आपको हायर गेन देगा, है ना। मैं मतलब क्या हुआ, करंट में फ्यूचर आपके फाइनेंशियल रिसोर्सेज, फॉर एग्जांपल आज आपके पास सारे खर्चों को ख़त्म करके हंड्रेड रुपीज़ हैं, तो आपका करंट फाइनेंशियल रिसोर्स कितना हो गया, हंड्रेड रुपीज़। अब आप इसको ऐसी जगह लगाइए, इस तरह से यूज़ करिए कि हायर गेन्स इन फ्यूचर। आपको पता हो कि ये सौ रुपया आपको फ्यूचर में दो सौ, तीन सौ, चार सौ, डेढ़ सौ, मतलब कुछ भी आपको एक्स्ट्रा देने वाला है। ऐसे कमिटमेंट जो वो कर रहा है ना, that is called investment, right. तो इन्वेस्टमेंट मतलब क्या हो गया? कमिटमेंट ऑफ फंड्स। इस हंड्रेड रुपीज़ की ना एक कमिटमेंट हो गई। क्या कमिटमेंट हो गई कि उसको इस तरह से लगाया जाएगा, ऐसी जगह पे लगाया जाएगा कि फ्यूचर में आपको इनकम होगी, उसी हंड्रेड रुपीज़ से आपको इनकम होगी। ऐसे कैसे आपको इनकम होती है? एक नॉर्मल तरीके से देखा जाए तो आप जाके सर्विस देते हो, काम करते हो और काम के बदले आपको इनकम होती है। यहाँ पे क्या हो रहा है कि आपने जो इनकम कमाई ना, वो इनकम, वो पैसा ही आपको और एक्स्ट्रा इनकम दे रहा है। आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई सर्विस करने की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई टाइम देने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपना काम करने की ज़रूरत नहीं है कि जाके आपको छः से आठ, छः से नौ आपको बैठने की ज़रूरत है। नहीं, आपको कोई काम करने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो बचा हुआ पैसा है ना, वो आपको इनकम देने वाला है। तो इस तरह से उस बचे हुए पैसे को इन्वेस्ट किया जाएगा, इस तरह से उस बचे हुए पैसे को लगाया जाएगा कि वो फ्यूचर में आपको इनकम देगा। ये जो इनकम देगा ना, वो in the form of what? Interest, dividend, premium, pension benefit, या जो हंड्रेड रुपीज़ है उसी में इंक्रीज हो जाए, हंड्रेड की जगह टू हंड्रेड मिल जाए, appreciation in the value of initial investment, that is called investment. अब आप सोचिए कि आप जब सैलरी, आप जब जॉब करते हो तो आप, आप जब जॉब करते हो तो क्या होता है, आप सर्विस देते हो, आप सर्विस देते हो तो आपको जो रिटर्न, जो इनकम होती है उसका नाम आप क्या देते हो? सैलरी देते हो। आप बिजनेस करते हो, बिजनेस करके आप अपना टाइम, एनर्जी, रिसोर्सेज सब लगा रहे हो, उसके बाद जो इनकम आती है उसको आप कहते हो, सारे खर्चों के बाद जो बचता है कहते हो उसको प्रॉफिट कहते हो। इसका मतलब आपकी मेहनत से प्रॉफिट आया, आपने सर्विस दी उससे क्या आया, सैलरी आई, इज इट? तो उस इनकम का नाम आपने रखा। उसी तरीके से जब आप फंड को, जो आपका अपना पैसा है, उसको जब ऐसा कोई काम में लगा देते हो ना, जिस काम से वो पैसा जनरेट कर रहा है, वो इनकम जनरेट कर रहा है, तो वो किस नाम से हो सकता है? वो या तो in the form of interest, उसका नाम इंटरेस्ट हो सकता है, उसका नाम डिविडेंड हो सकता है, उसका नाम प्रीमियम हो सकता है। एक्चुअली क्या है, वो आपका पैसा आपको इनकम अर्न करके दे रहा है, दैट इज एक्चुअली इन्वेस्टमेंट, है ना। जब फंड आपको इनकम क्रिएट करके दे, ऐसी जगह पैसे को लगाना जिससे पैसा पैसे को बना रहा हो, पैसा आपको इनकम दे रहा हो, that is actually investment. So basically अगर हम बिजनेस थ्योरीज की बात करें, किसकी बात करें, बिजनेस थ्योरीज की बात करें, तो बिजनेस थ्योरीज में इन्वेस्टमेंट का क्या मतलब हो जाता है? बिजनेस थ्योरीज में कहता है कि इन्वेस्टमेंट क्या होता है, अगर आप मैन्युफैक्चरर ना तो एक ऐसी एक्टिविटी में अपना पैसा लगाओ जिससे उससे इनकम जनरेट हो। मतलब आप, आप जाके स्टॉक में लगा रहे हो, कोई एसेट्स खरीद रहे हो, मशीनरी खरीद रहे हो, बिल्डिंग खरीद रहे हो, कोई इक्विपमेंट खरीद रहे हो जिससे प्रोडक्शन हो रहा है आपका। मतलब जो ये कह रहा है कि फ्यूचर में लंबे समय तक आपके इस पैसे को लगाने की वजह से इनकम आने वाली है, उसी को कहते हैं इन्वेस्टमेंट। तो बिजनेस में, पर एक्चुअली जो हम यहाँ इन्वेस्टमेंट पढ़ने जा रहे हैं वो हमारा क्या हो गया, क्या हमारा बचा हुआ पैसा, हमारी सेविंग्स, हम उसको ऐसा एम्प्लॉयमेंट दे रहे हैं, ऐसी जगह उसको लगा रहे हैं जिससे वो इनकम दे रहा है, ठीक है।
अगर आप किसी को अपने दिए हुए पैसे को किसी को लोन में दे रहे हो कि ठीक है मेरा अपना सेविंग सौ रुपये का था, किसी को ज़रूरत थी तो जाओ आप सौ रुपये ले जाओ, अपना काम करो, लेकिन जब आप मुझे रिटर्न करिएगा ना तो सिर्फ सौ रुपये नहीं करिएगा, उसके अलावा कुछ इंटरेस्ट भी दीजिएगा। तो यहाँ वो सौ रुपये इनकम जनरेट करके क्या दे रहा है आपको, इंटरेस्ट। आपने उसी सौ रुपये से किसी कंपनी के शेयर खरीद लिए। अगर आपने किसी के शेयर के, किसी कंपनी के शेयर खरीदे तो वो कंपनी जब ग्रो करेगी ना, जब इनकम कमाएगी, तो वो आपको क्या बांटेगी, डिविडेंड बांटेगी। तो वही सौ रुपये आपको डिविडेंड के फॉर्म में इनकम दे रहा है। मतलब फॉर्म कुछ भी हो सकता है। और आप यही देखेंगे अपनी लाइफ में भी देखेंगे, आप अपने फैमिली मेम्बर्स को भी देखेंगे कि वो पी पी एफ, आर डी इन सब जगह जब इन्वेस्ट करते हैं तो क्या पाते हैं, इंटरेस्ट पा रहे होते हैं ना, कि आपका जो पैसा था वो तो मिलेगा मिलेगा आपको, साथ में क्या मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा, है ना। वो म्यूचुअल फंड में पैसा लगा देते हैं, आपका शेयर्स में पैसा लगा रहे हैं, ये सब क्या दे रहा है, पैसा लगाने से उस पैसे से इनकम आ रही है और उस इनकम का नाम कुछ भी हो सकता है। तो that is actually investment, right. अब हम बात करते हैं किसकी, फीचर्स, नेचर या Characteristics ऑफ इन्वेस्टमेंट की। तो क्या इन्वेस्टमेंट की क्या Characteristics होती है? देखिए इन्वेस्टमेंट की सबसे इंपॉर्टेंट Characteristics क्या है, रिटर्न, है ना। कुछ वापस आना चाहिए आपको। रिटर्न मतलब क्या, कुछ वापस आना। आपने पैसे को लगाया, कहीं पे लगाया, है ना। अब जहाँ पे भी आपने लगाया उस पैसे को ना, वहाँ से आपको कुछ मिलना चाहिए, कुछ रिटर्न आना चाहिए। तो सबसे Characteristics, सबसे इंपॉर्टेंट नेचर या सबसे इंपॉर्टेंट Characteristics क्या होती है कि जब भी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं ना, तो आप, आपको क्या मिलता है, आपको रिटर्न मिलता है। जब भी आप सर्विस देते हो तो आपको रिटर्न में क्या मिलती है, सैलरी मिलती है ना। इसी तरीके से जब आप पैसे को काम पे लगाते हो ना, फंड का एम्प्लॉयमेंट करते हैं ना, तो रिटर्न आपको ज़रूर मिलता है। तो रिटर्न एक्चुअली क्या हो गया, investment are made with the primary objective of driving a return. हम कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो मेरा मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, उससे क्या मिलेगा हमें, इन रिटर्न क्या मिलेगा, है ना। तो द डिविडेंड और interest receive from the investment is the yield. अब एक्चुअली जो रिटर्न में हमें मिलता है वो क्या मिलता है, या तो हमें इंटरेस्ट मिल रहा होता है, या डिविडेंड मिलता है, या समटाइम्स रिटायरमेंट के कुछ बेनिफिट्स मिलते हैं, किसी भी फॉर्म में वो हमें मिल सकता है। तो ये जो मिलता है ना, उसी को हम क्या बोलते हैं, यील्ड मिलना। एक्चुअली यही क्या है, रिटर्न, मेरी इनकम है, ये हमारी यील्ड हो जाती है। जो भी डिविडेंड या इंटरेस्ट आप रिसीव कर रहे हैं, दैट इज़ योर यील्ड। अब आप पीपीएफ में पैसा लगाओ, आप लगा रहे हो PPF, public provident fund, PPF में पैसा लगाओ, हर साल आप हर महीने रख लो, क्वार्टरली रख लो, जैसा भी आप करना चाहते हो, थोड़ा थोड़ा पैसा आप उस अकाउंट में डालते रहो। पंद्रह साल के बाद क्या होगा, एक हैवी अमाउंट मिलेगा। साथ में आपको जो इंटरेस्ट आपको पंद्रह साल तक आपने जो पैसा दिया उसका इंटरेस्ट पूरा एक्युमुलेट करके आपने जितना पैसा दिया वो प्लस इंटरेस्ट टोटल मिला के एक हैवी फंड आपको वापस मिलेगा। तो ये क्या हो गया, ये यील्ड हो गई, हमें रिटर्न मिला, जो हमने पैसा लगाया उससे एडिशनल कुछ और हमें मिला, दैट इज़ योर यील्ड.
तो return may be received in the form of yield plus capital appreciation. Sometimes क्या होता है कि जो हमें रिटर्न मिलता है ना, वो हमें क्या मिलता है कि जितना मैंने लगाया है उस पर हर बार जो इनकम आनी है, इंटरेस्ट आना, वो तो आएगा आएगा, प्लस जो सौ ये जो हमने लगाया है ना वो भी ऐड ऐड होके एक्स्ट्रा मिलेगा। मतलब जैसे आप कुछ इन्वेस्टमेंट के टाइप देखेंगे तो आप वहाँ पे क्या देखेंगे, जैसे एक एग्जांपल शेयर्स का हम ले लेते हैं। मान लीजिए आज आपने एक कंपनी का शेयर खरीदा, वो सौ रुपये का था, तो आपने सौ रुपया इन्वेस्ट कर दिया, उसके बदले क्या मिला आपको, एक शेयर मिला। अब इन रिटर्न आपको क्या मिलेगा, जब जब कंपनी डिविडेंड बांटेगी तो आपको उसी सौ रुपये पे जो एक शेयर आपने खरीदा था उस पर आपको क्या मिलेगा, डिविडेंड मिलेगा। हर बार आपको डिविडेंड मिलेगा, ये आपका रिटर्न हो गया। अब क्या हुआ, काफ़ी टाइम के बाद आपने सोचा कि अब ये शेयर मुझे नहीं चाहिए, आप उसको सेल करने गए, तो वो जो सौ रुपये का शेयर आपने खरीदा था ना, आज के टाइम पे वो मार्केट में एक हज़ार में सेल हो रहा है। तो जब आज आप सेल करने गए तो आपको कितना मिला, वन थाउजेंड मिला। हंड्रेड रुपीज़ की चीज़ कैपिटल अप्रिशिएट करके थाउजेंड मिल गई आपको, है ना। प्लस आपको डिविडेंड मिलता रहा, पहले आपने कई डिविडेंड रिसीव भी किया हुआ है, तो डिविडेंड प्लस कैपिटल अप्रिसिएशन दोनों मिल गया। तो रिटर्न समटाइम्स यील्ड के फॉर्म में भी होता है, मतलब इंटरेस्ट डिविडेंड इनके फॉर्म में भी होता है, और उसके अलावा क्या मिलता है आपको, जो भी आपने लगाया ना वो भी एक्स्ट्रा मिल जाती है, वो भी एडिशन करके मिलती है। तो return is equal to what, capital gain plus yield. आपका जो पैसा लगाया था उसमें कितना मिला एक्स्ट्रा, प्लस आपको हर बार कितना एक्स्ट्रा मिला, है ना, इंटरेस्ट या डिविडेंड या प्रीमियम जो भी आपको मिल रहा हो। तो that is all about return. और हम यहाँ पे ये भी कैलकुलेट करते हैं किस रेट से रिटर्न मिल रहा है, मतलब आपने कितना कमाया, तो रेट ऑफ रिटर्न भी हम कैलकुलेट करते हैं। देन सेकंड क्या होता है, इन्वेस्टमेंट की क्या Characteristics, इन्वेस्टमेंट अगर आप कर रहे हो तो क्या और साथ आपको रहेगा, रिस्क। रिस्क भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। ये रिस्क का क्या मतलब हुआ, रिस्क का मतलब होता है एक लॉस। आपको ये डर है, है ना, कि जो अमाउंट आपने लगाया है ना वो अमाउंट कहीं खो ना जाए। ये जब हम ऐसा कहीं पे इन्वेस्ट करने जा रहे होते हैं, ऐसी जगह पैसा लगाने जा रहे हैं जहाँ हमें ये डर है ना कि अगर मैंने सौ लगाया तो इट मे बी पॉसिबल कि सौ रुपये की जगह मुझे अस्सी रुपये रिटर्न वापस मिले, है ना। तो ये जो मेरा जो प्रिंसिपल अमाउंट था ना उसके खोने का जो डर है ना, या जो सौ रुपये पे इनकम आनी चाहिए थी वो इनकम कम आएगी। मतलब वैसे लोग सौ रुपये लगाते हैं तो हर बार वो दस रुपये पाते हैं, मतलब हंड्रेड तो उनका बना ही बना है, उसके अलावा हंड्रेड से उनको हर बार ten rupees ten rupees ten rupees करके मिल रहा है। तो अगर आपको देख रहे हो कि सबको दस दस मिल रहा है और आपको ये है कि हो सकता है दस की जगह मुझे सिर्फ एक रुपये मिले, तो ये क्या है, एक डर है ना, रिस्क है, लॉस है। किसका डर है आपको, लॉस होने का डर है, तो इसी को बोलते हैं रिस्क। तो जब भी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं ना तो रिस्क फैक्टर ज़रूर होता है। कुछ इन्वेस्टमेंट में रिस्क का फैक्टर जो होता है बहुत कम होता है, मिनिमम रिस्क होता है, कहीं कहीं पे रिस्क का फैक्टर ज़्यादा होता है, मैक्सिमम रिस्क होता है। तो एक्चुअली हमें उस रिस्क के फैक्टर को समझना पड़ता है कि हम किस तरह का इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं और रिस्क उसमें कितना इन्वॉल्व है। और एक कहा जाता है कि ज़्यादा रिस्क लोगे तो रिटर्न भी ज़्यादा मिलने की चांसेस है। जब तुम्हें ज़्यादा है कि हो सकता है कि खोएंगे, कहते ना कि लगाओ देखा जाएगा, लॉस बियर करने की कैपेसिटी रखो, तो अगर हुआ मुनाफा तो बहुत हुआ और गया तो सब गया। तो रिस्क अगर ज़्यादा लोगे तो प्रॉफिट और रिटर्न भी ज़्यादा मिलने की चांसेस होती है। पर वहीं पे कुछ लोग सेफ जोन में खेलते हैं, उनको कोई रिस्क नहीं लेना होता है। जैसे हम लोग गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में पैसा लगा देते हैं, एफडी खरीद लेते हैं, वहाँ हमको क्या पता है कि मेरा पैसा खोएगा नहीं, कोई भी रिस्क नहीं है, जितना लगाया उतना तो मिलेगा मिलेगा और फिक्स्ड रिटर्न भी मिलेगा हमको। तो ये क्या होता है कि रिस्क आपको एनालिसिस करना पड़ता है। जब भी आप इन्वेस्टमेंट करेंगे रिस्क का फैक्टर रहता रहता है। नेक्स्ट क्या है, liquidity. Liquidity in the sense क्या है, कितना लिक्विड है, मतलब नियर टू कैश, कैश में कन्वर्टिबिलिटी क्या है इसकी। तो refers to an investment ready to convert into cash position. अब जैसे सपोज करिए आपने पीपीएफ में इन्वेस्टमेंट किया, आपका कुछ पैसा था, आपने कौन सा इन्वेस्टमेंट का टाइप चूज़ किया, आपने सोचा कि हम अपने ये जो मेरे पास सौ रुपये एक्स्ट्रा है ना, इस सौ रुपये से हम पीपीएफ अकाउंट खुलवा लेते हैं, हर बार हम सौ सौ रुपये पीपीएफ में डालेंगे। यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे कैश पोजिशनिंग बड़ी कम है, मतलब आपका पैसा जा तो रहा है लेकिन जो रिटर्न आपको मिलेगा, मतलब जब आपको आपको वापस से कैश के फॉर्म में चाहिए ना, वो पंद्रह साल बाद मिलेगा, क्योंकि वहाँ टाइम पीरियड फिक्स है पंद्रह साल का, है ना। तो कैश में जो लिक्विडिटी है, कैश में कन्वर्टेबिलिटी है, ये थोड़ी स्लो स्पीड में है, है ना। तो ये कहते हैं ना लिक्विडिटी का क्या मतलब हुआ, लिक्विडिटी का मतलब कैश में कन्वर्टेबिलिटी का क्या ऑप्शन है। शेयर्स में आपने इन्वेस्ट किया, आपको पता है बहुत जल्दी कैश में कन्वर्टेबल है, आप स्टॉक मार्केट में जाओ तुरंत शेयर सेल कर दो, आपका शेयर सेल हो गया, तुरंत कैश मिल गया, तो इसकी लिक्विडिटी हाई है। तो इन्वेस्टमेंट जब आप करते हैं ना तो लिक्विडिटी भी बहुत मैटर करती है कि कैश की पोजिशनिंग उसकी क्या है, वो कितनी जल्दी कैश में कन्वर्ट हो जाएगा। तो it is available immediately in the cash form. तो जब भी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं ना तो कई इन्वेस्टमेंट ऐसे होते हैं जो आपको बहुत जल्दी कैश में कन्वर्टेबल का ऑप्शन देते हैं, ठीक है। तो liquidity means that investment is easily realisable, sellable और मार्केटेबल। तो लिक्विडिटी का मतलब ही क्या होता है कि एक ऐसा इन्वेस्टमेंट होना जो बहुत जल्दी क्या हो जाए, कैश में कन्वर्ट हो जाए, जिसको ईजिली आप सेल कर पाओ, जिसका मार्केट अच्छा हो, लोग उसे खरीदने के लिए रेडी हो, है ना। आप शेयर्स में देखो, बॉन्ड्स में देखो, इन सब में हमेशा मार्केट रेडी रहता है आपका। गोल्ड के बॉन्ड्स आप खरीद रहे हो ना, ये सब चीज़ें हमेशा रेडी रहती हैं, तो इनकी लिक्विडिटी अच्छी होती है। इसके अलावा एक और जो चीज़ इन्वेस्टमेंट में होता है that is what, tax shelter. जो भी इन्वेस्टमेंट आप करते हो ना, हर इन्वेस्टमेंट में ना टैक्स के कुछ बेनिफिट्स मिलते हैं। एक्चुअली टैक्स शेल्टर का मतलब क्या हो गया कि इस तरह से फाइनेंशियल अरेंजमेंट करना ना कि आपको टैक्स ना देना पड़े या कम देना पड़े। तो टैक्स से बचने के लिए आप जब इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हो, ऑप्शंस ढूंढ रहे होते हैं ना, तो उसको हम कहते हैं टैक्स शेल्टर्स। तो बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टमेंट्स होते हैं ना जो टैक्स शेल्टर होते हैं, मतलब आपको टैक्स से बचाते हैं।
तो government provides income tax deduction for investment different schemes. तो गवर्नमेंट ने एटी एटीज़ का डिडक्शन दिया है। चैप्टर सिक्स ए में एटी करके सेक्शन एटी के अंदर डिडक्शन दिया है, एटी सी से लेके एटी यू तक के अंदर। तो उसमें जैसे एटी सी का जो डिडक्शन होता है ना, eighty C, eighty triple C, ये सब जो डिडक्शन होते हैं वो बेसिकली इन्वेस्टमेंट में बहुत ज़्यादा है कि अगर आप पैसा पीपीएफ में लगा रहे हो तो उससे जो इनकम आ रही हो उस पर आपको छूट मिल जाएगी, आपको टैक्स नहीं देना पड़ेगा। आप आरडी में लगा रहे हो, आप एफडी में लगा रहे हो, मतलब उन्होंने इन्वेस्टमेंट के लिए ना आप एलआईसी खरीद रहे हो, एफडी वगैरह में तो नहीं है ज़्यादातर, कुछ एफडीज़ में मिलती है, कुछ एफडीज़ में नहीं मिलती हैं, डिपेंड करता है कंपनी टू कंपनी कि कौन उस एग्जेम्पशन लिस्ट में आती हैं। पर जैसे एलआईसी है, एलआईसी का भी एटीसी में आपको मिल जाता है। इंश्योरेंस का जो आप प्रीमियम दे रहे हैं तो ये भी एलआईसी का भी इन्वेस्टमेंट है, पैसा लगाए जा रहे हैं, बाद में आपको बहुत ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। तो ये जो आप लगा रहे हैं उसमें जो प्रीमियम दे रहे हैं उस पर भी आपको छूट मिल जाएगी। तो इन्वेस्टमेंट में ना टैक्स से बचने के भी बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं और गवर्नमेंट बहुत सारे इन्वेस्टमेंट की स्कीम लाती है जिसमें वो कहती है कि अगर आप पैसा यहाँ लगाओगे ना तो इन्वेस्टमेंट है तो इनकम तो मिलने मिलेगी, लेकिन साथ में आपको टैक्स से भी बचत मिलेगी। तो ये जो इन्वेस्टमेंट्स होते हैं ना उनको वो टैक्स शेल्टर्स भी होते हैं, सारे नहीं होते हैं पर बहुत सारे इन्वेस्टमेंट में आपको ये अपॉर्चुनिटी मिल जाती है। अब हम बात करते हैं investment objectives का कि इन्वेस्टमेंट के Objectives क्या हैं। मतलब अगर आप इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हो ना तो आप क्यों इन्वेस्टमेंट करते हो, इन्वेस्टमेंट करने के पीछे आपका रीज़न क्या है। तो देखिए मेन ऑब्जेक्टिव जो पूरा इन्वेस्टमेंट का होता है ना वो क्या होता है, रिस्क को कम करना। फ्यूचर अनसर्टेन होता है, हम सबको पता है। आज मेरे पास सौ रुपये है पर फ्यूचर में ना जो चीज़ें मुझे चाहिए वो सौ रुपये में नहीं मिल जाएंगी। हमें चाहिए कि ये सौ रुपये जो मेरे पास एक्स्ट्रा है ना उसको कुछ इस तरह से काम करें कि फ्यूचर में जितना मुझे चाहिए ना उतने के लायक ये हो जाए, है ना। और फ्यूचर कैसा है, बिल्कुल अनसर्टेन है, तो फ्यूचर में आने वाली प्रॉब्लम से बचने के लिए आपको ना पैसे बना के रखने पड़ते हैं, है ना। ऐसे नहीं काम चलता है कि मैं आज काम कर रही हूँ, पैसा आया खर्च कर दो, काम खत्म है। नहीं, हमें फ्यूचर के लिए सेविंग्स करने की ज़रूरत है। उन सेविंग्स को घर में नहीं रखा जाता, उन सेविंग्स को ऐसी जगह लगाया जाता है जिससे सेविंग्स डबल हो जाए या उससे कुछ एक्स्ट्रा एडिशन मिले आपको। तो इन्वेस्टमेंट का मेन ऑब्जेक्टिव जो होता है ना कि रिस्क को मिनिमाइज़ करना, कि जो फ्यूचर का रिस्क है ना कि मतलब फ्यूचर अनसर्टेन है, कुछ भी हो सकता है, तो वो वो रिस्क आप मिनिमाइज़ कर सको। साइमल्टेनियसली क्या है, मैक्सिमाइज द एक्सपेक्टेड रिटर्न. आप आने वाले जो रिटर्न्स है ना उस पैसे से जितना इनकम आप अर्न कर सकते हो ना वो बढ़ाना। आप ऐसा इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, हमेशा इन्वेस्टमेंट का ऑब्जेक्टिव यही है कि हम पैसा ऐसी जगह लगाएं कि मेरे पास रिस्क फैक्टर कम हो, मेरा पैसा डूबने की चांसेस कम हो, है ना, मेरी फ्यूचर की अनसर्टेनिटीज़ कम हो जाएं, है ना, हम रिस्क को कम कर पाएँ और उस पैसे से ज़्यादा से ज़्यादा हम क्या पाएँ, रिटर्न पाएँ। और ये एश्योर करना कि आप सेफ जोन में हो, आपके पैसे सेफ हैं, आप सेफ हो, और आप जब चाहोगे अपने पैसे को लिक्विडिटी में मतलब उसमें लिक्विडिटी हो, आप जब चाहोगे अपने इन्वेस्टमेंट को इन कैश कन्वर्ट कर लोगे। मतलब मुझे आज पैसा चाहिए और मैंने कहीं पैसा लगा रखा है तो मैं ऐसी जगह लगाऊं पैसे को कि तुरंत उसको सेल करके आज मुझे कैश चाहिए तो मैं कैश पा जाऊँ। तो लिक्विडिटी हो, यही मेन ऑब्जेक्टिव होता है इन्वेस्टमेंट का। अपने फ्यूचर को सेव करना, पैसा पैसे से पैसा कमाना और अर्निंग करना, सेफ्टी रखना, जो पैसा लगाया वो पैसा बढ़ के मिले, हर बार उससे कुछ इनकम मिले, यही मेन ऑब्जेक्टिव होता है। तो इन सब चीज़ों को अगर एनालिसिस करके हम पॉइंट्स में डालें तो एक पहला ऑब्जेक्टिव मेरा क्या हो गया, इनकम जनरेशन। इनकम जनरेशन का क्या मतलब हुआ कि आप पैसे को ऐसी जगह लगाना चाहोगे, अब चाहे आप पीपीएफ में लगाओ, चाहे आप एफडी में लगाओ, चाहे आप आरडी में लगाओ, चाहे शेयर मार्केट में लगाओ, चाहे म्यूचुअल फंड में लगाओ, चाहे एसआईपी में लगाओ, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान में लगाओ, किसी भी ऐसी जगह आप लगाओ पैसे को जहाँ से आपको इनकम मिलती रहे, इनकम जनरेट जनरेट हो, आपकी जो करंट इनकम है ना वो इनकम बढ़े, आपको इनकम हो। ऐसा नहीं है कि पैसा लगा दिया इनकम नहीं हो रही है तो वो तो पैसा बेकार हुआ ना, बाद में भी आपको कुछ मिलेगा ऐसा ज़रूरी नहीं है। बहुत बार ऐसी इन्वेस्टमेंट भी होती है जो आपको करंट में कोई इनकम नहीं देती, फ्यूचर में एक साथ देगी। लेकिन समटाइम्स लोग ऐसा चाहते हैं कि आपको करंट में भी इनकम आती रहे, उस पैसे से कुछ ना कुछ आपको हर बार इनकम आती रहे। इसके बहुत सारे ऑप्शन है, एम आई एस वगैरह है, ये सब क्या है, ये सब आपको हमेशा इनकम देती रहती हैं। शॉर्ट टर्म एफ डीज़ वगैरह है, ये सब आपको हमेशा इनकम जनरेट करती हैं। तो एक तो मेरा इन्वेस्टमेंट का ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि हमारी इनकम जनरेट हो, हमारी कुछ इनकम आए, जैसे हम सर्विस करके पैसे कमा रहे हैं वैसे इस पैसे से पैसे कमाते रहें। इनकम जनरेशन हमारा मेन ऑब्जेक्टिव होता है। दूसरा क्या है, कैपिटल प्रिजर्वेशन, मतलब कैपिटल की सेफ्टी। जो पैसा लगाया है ना वो पैसा क्या हो, सेफ हो। ऐसा नहीं कि अगर मैंने हंड्रेड रुपीज़ लगाए हैं तो मेरा हंड्रेड रुपीज़ का कोई नुकसान हो, मुझे इनकम तो आ रही है लेकिन फिर मेरे हंड्रेड रुपीज़ मुझे कभी नहीं मिलेंगे। नहीं, इन्वेस्टमेंट करने का ऑब्जेक्टिव ये होता है कि मेरा जो कैपिटल लगा है ना, जो पैसा मैंने लगाया है ना, उसी को कहते हैं कैपिटल। तो जो पैसा मैंने लगाया है, जो मेरा कैपिटल है ना, वो प्रिजर्व रहे, वो सेफ रहे, उसमें सेफ्टी रहे, उतना तो रहे ही रहे, उसके अलावा मुझे एडिशनल मिले। तो कैपिटल प्रिजर्वेशन भी ऑब्जेक्टिव होता है। और एक चीज़ और आपको बता दूँ, ये जो इन्वेस्टमेंट का ऑब्जेक्टिव है ना, ये इन्वेस्टर टू इन्वेस्टर वेरी करता है। कुछ इन्वेस्टर्स, क्योंकि इन्वेस्टर्स इन्वेस्टमेंट के ना इतने सारे ऑप्शंस हैं ना कि ये डिपेंड करता है कि कौन सा इन्वेस्टर किस तरह का ऑप्शन लेना चाहता है। जैसे मैं एक इन्वेस्टर हूँ, मैं नहीं चाहती कि मुझे रिस्क हो, मैं हमेशा सेफ जोन चाहती हूँ। तो मेरा मेन ऑब्जेक्टिव क्या हो सकता है कि मेरा जो भी पैसा लगे हमेशा प्रिजर्व रहे, सेफ रहे, है ना। इनकम भले ही कमाए पर मेरा पैसा सेफ रहे। वहीं पे कुछ इन्वेस्टर ऐसे होते हैं जो ये रिस्क लेते हैं और वो चाहते हैं कि उनको ज़्यादा से ज़्यादा इनकम आए, है ना, तो उसके लिए वो उनका ऑब्जेक्टिव चेंज हो जाएगा। तो कहने का मतलब कि इन्वेस्टमेंट के Objectives भी इन्वेस्टर टू इन्वेस्टर वेरी करते हैं। आपका मोटिव कैसा है, आप किस नेचर के इन्वेस्टर हो, उसके हिसाब से आपका ऑब्जेक्टिव चेंज हो जाता है। पर ओवरऑल जो ऑब्जेक्टिव जाता है वो यही जाता है कि या तो लोग इनकम बढ़ाना चाहते हैं, अपने जो पैसे लगा के रखे हैं उसको सेफ रखना चाहते हैं, कैपिटल एप्रिसिएशन चाहते हैं। कैपिटल एप्रिसिएशन मतलब कैपिटल में ग्रोथ, सौ लगाया तो सौ का ना डेढ़ सौ हो जाए, सौ का दो सौ हो जाए, इनकम जो आनी है वो आते रहो, इंटरेस्ट आए, डिविडेंड आए, जो आना है आए, पर जो लगाया है कैपिटल ना वो भी बढ़ के मिले। तो कैपिटल एप्रिसिएशन भी क्या होता है, मेन ऑब्जेक्टिव हो जाता है इन्वेस्टर्स का। हर इन्वेस्टर्स ये चाहता है कि उसका जो लगाया हुआ फंड है ना वो एक्स्ट्रा मिले। लेकिन वहीं पे कुछ ऐसे भी इन्वेस्टर होते हैं जो ये नहीं चाहते कि उनका कैपिटल बढ़ के मिले, बल्कि उनका ऑब्जेक्टिव होता है कि बस मुझे रेगुलर इनकम मिले। फॉर एग्जाम्पल, जैसे ओल्ड एज इन्वेस्टर्स हैं, ओल्ड एज पर्सन हैं, तो अगर ये अपने पैसे को लगाना चाहेंगे ना तो वो एक ऐसी स्कीम में लगाना चाहेंगे क्योंकि उनकी वो रिटायर हो चुके हैं, जॉब खत्म है उनकी, उनको रेगुलर इनकम नहीं है, पर उनके पास फंड है, पैसा है, कैपिटल है। अब वो चाहते हैं कि मेरा पैसा ऐसे जगह लगे ना कि हर महीने मुझे कुछ इनकम आती रहे, जिससे कि मेरा जो डेली एक्सपेंस है ना वो ख़त्म होता रहे। तो उनका मेन ऑब्जेक्टिव ये नहीं है कि कैपिटल अप्रिशिएट हो, जो पैसा मेरा है ना वो पैसा बढ़ के मिले, नहीं, उनका ऑब्जेक्टिव कि जो मेरे पास पैसा है ना उससे मुझे हर महीने कुछ इनकम आए। जैसे वो पैसा कहाँ लगा देंगे, एम आई एस में लगा देंगे, मंथली इनकम स्कीम। वो क्या होगा, पैसा जो तुमने तीस लाख लगाया, पंद्रह लाख लगाया, वो पंद्रह लाख हमेशा पंद्रह लाख ही बना रहेगा, लेकिन आपको हर साल आपको इनकम मिलती रहेगी, हर महीने, हर साल में अगर आप मंथली इनकम ले रहे हो, हर महीने आपको पैसा आता रहेगा। उसी पंद्रह लाख से पंद्रह लाख का पंद्रह लाख ही मिलेगा। जब पूरा टाइम मैच्योर हो जाएगा तो पंद्रह लाख रुपए पंद्रह लाख वापस आ जाएंगे, लेकिन उस पंद्रह लाख से हर महीने आपको पैसा भी आता रहेगा। तो यहाँ पे कैपिटल अप्रिसिएशन उनका ऑब्जेक्टिव नहीं है, उनका ऑब्जेक्टिव मंथली इनकम हो गया। तो इन्वेस्टर्स अलग हैं तो ऑब्जेक्टिव भी अलग होगा। लेकिन यस, कुछ इन्वेस्टर्स ऐसे होते हैं जो ये सोचते हैं कि रेगुलर इनकम तो हो, पर मेरा पंद्रह लाख ना मुझे दस साल बाद पंद्रह लाख ना मिले, पंद्रह लाख का तीस लाख मिल जाए, बीस लाख मिल जाए, पच्चीस लाख, मतलब कैपिटल भी बढ़कर मिले, तो कैपिटल अप्रिसिएशन भी ऑब्जेक्टिव होता है। और आज के टाइम पे अगर बात करूँ ना तो इन्वेस्टमेंट मैक्सिमम लोग ना टैक्स रिडक्शन के लिए करते हैं। आप देखेंगे बहुत सारे इन्वेस्टमेंट्स के ऑप्शन हम इसलिए लेते हैं क्योंकि हम ये चाहते हैं कि मुझे टैक्स में छूट मिल जाए। अब मेरे पास सेविंग्स है, पैसे ज़्यादा है, पर पता है कि ये जो ज़्यादा पैसे है ना उसके लिए मुझे गवर्नमेंट को उठा के टैक्स देना पड़ेगा। अब जो उठा के मैंने गवर्नमेंट को टैक्स दे दिया उसका बेनिफिट तो मुझे डायरेक्ट नहीं मिलेगा। हाँ भाई, इनडायरेक्ट बेनिफिट मिलेगा, रोड बन रहे हैं, डेवलपमेंट हो रही है, स्कूल्स खुल रहे हैं, कॉलेज, इनडायरेक्ट बेनिफिट मिलेगा, पर डायरेक्ट मैंने पैसा जो दे दिया उससे मुझे डायरेक्ट बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो इन्वेस्टर क्या चाहते हैं कि मेरा जो पैसा है ना ऐसी जगह लगे जहाँ से मुझे बेनिफिट मिले और मुझे टैक्स ना देना पड़े, मेरा पैसा गवर्नमेंट को ना जाए। तो उसके लिए क्या होता है कि वो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। और क्यों ऐसा है? क्योंकि गवर्नमेंट खुद ऐसे बहुत सारे ऑप्शन दे के रखती है जहाँ पे उनको टैक्स से छूट मिलती है, क्योंकि गवर्नमेंट चाहती है कि ऐसी जगह प्रोटेक्ट हो, ऐसी जगह जो है प्रमोट हो, ऐसी जगह फंडिंग आए, वो प्रमोट हो, इसके लिए वो लोगों को टैक्स में छूट देती है, जिससे लोग इस तरफ अट्रैक्ट हो, इन्वेस्ट इन इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ की साइड अट्रैक्ट हो। तो बहुत सारे इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस ऐसे हैं जिसमें टैक्स से छूट मिलती है। A T C C, A T triple C, A T C C D, ये सारे बहुत सारे सेक्शंस हैं जिसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं। एल आई सी वगैरह का है, पी पी एफ वगैरह का है, के वी पी है, एन एस सी है। इस तरह के इन्वेस्टमेंट्स ऑप्शन गवर्नमेंट ने रख रखे हैं कि इनमें आप इन्वेस्ट करोगे तो आपको छूट मिलेगी। और एक चीज़ याद रखिएगा, आपके दिमाग में आना चाहिए कि ऐसा क्यों भाई, क्यों गवर्नमेंट कहती है कि हमको टैक्स ना दो, छूट दे देगी, आप इन्वेस्टमेंट करो छूट मिल जाएगी। क्योंकि इन्वेस्टमेंट के दो ऑब्जेक्टिव होते हैं। आप तो ये देख रहे हो ना कि मेरा पैसा लग रहा है कहीं पे और मुझे इनकम आएगी, पर जहाँ पे आपने पैसा लगाया है ना उस पैस, उस पर्सन को पैसे की ज़रूरत थी।
आपके इन्वेस्टमेंट की वजह से उसको पैसा मिल जाता है, उसके लिए वो लाइबिलिटी होती है, आपके लिए इन्वेस्टमेंट होती है, पर जिसको आप, जिस जगह आपने लगाया पैसा ना, उस पर्टिकुलर एंटिटी के लिए वो लाइबिलिटी होती है, उसको फंडिंग चाहिए होती है। मान लीजिए आपने एनएससी खरीदा, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स, आपने एनएससी खरीदा तो एनएससी में गवर्नमेंट कहती है कि एनएससी खरीदो, आपको डिडक्शन मिलेगा, आपको टैक्स नहीं देना पड़ेगा। तो आप टैक्स से बचने के लिए क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट कर देंगे एनएससी में। अब एक्चुअली क्या हुआ, आपने अपना पैसा एनएससी में लगा दिया टैक्स से बचने के लिए, इंटरेस्ट भी आएगा, इनकम भी आएगा, आप खुश हो गए, आप लगा दिया। पर उधर गवर्नमेंट को क्या हुआ, गवर्नमेंट को ये एनएससी में जितना इन्वेस्टमेंट हुआ उतना पैसा मिल गया, उतना पैसा एक साथ मिलने से गवर्नमेंट उस फंड को एलोकेट कर पा रही है और उसका सही प्रॉपर यूटिलाइजेशन कर पा रही है, कहीं पे लगा दे रही है। दस साल पंद्रह साल के लिए आपको पैसा मिल गया, गवर्नमेंट को पैसा मिल गया, अब उसका यूटिलाइज करके आपको इंटरेस्ट के साथ पैसा वापस कर देती है। तो वो चाहती है कि इस पर्टिकुलर एरिया में पैसा आए, इस वजह से बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं जहाँ पर टैक्स में छूट दी जाती है और इसीलिए छूट दी जाती है। बीइंग एन इन्वेस्टर हम ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ चाहते हैं कि जहाँ पे हमको छूट मिले और हम इन्वेस्टमेंट करते भी कई बार इसीलिए हैं कि हम टैक्स से बच सकें। तो ये मेन ऑब्जेक्टिव हो गया आपके इन्वेस्टमेंट का। और मैंने हमेशा कहा है कि इन्वेस्टर टू इन्वेस्टर्स ऑब्जेक्टिव बदल जाते हैं। मैं मैं एक ऐसी पर्सन हूँ, मुझे इनकम नहीं चाहिए, मुझे कैपिटल अप्रिसिएशन नहीं चाहिए, बस मुझे ऐसी जगह पे पैसा लगाना है जहाँ से मुझे छूट मिल जाए। तो मैंने ए टी डी को ऑप्ट कर लिया, हेल्थ इंश्योरेंस में पैसा लगा दिया और जगह लगा दिया। क्यों? क्योंकि मुझे बस टैक्स से बचना है। टैक्स से बचने के लिए मैंने अलग अलग इन्वेस्टमेंट कर दिए हैं, है ना। तो ये सब क्या है, ये सब इन्वेस्टमेंट के Objectives होते हैं। एक और हमारा ऑब्जेक्टिव जो लास्ट है वो क्या है, to meet the financial goals. तो समटाइम्स इन्वेस्टमेंट का ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि जो उनके फाइनेंशियल गोल्स है ना, उसको मीट आउट करना, उसको अचीव करना है, है ना। उसको अचीव करने के इन द सेंस क्या हो गया कि हर बार आ, हर इन्वेस्टर्स का अलग ऑब्जेक्टिव होता है ना। तो समटाइम्स कुछ इन्वेस्टर्स होते हैं जो ये सोचते हैं कि एजुकेशन के लिए मुझे ऐसी जगह पैसे लगाना है कि जिससे जब हमारा बच्चा बड़ा हो तो उसको एजुकेशन के टाइम पे मेरे पास इतना फंडिंग हो कि उसको हम पैसे उसमें लगा सके। तो वो इस तरह का इन्वेस्टमेंट ऑप्शन चूज़ करेंगे जो उनको उनके बच्चे के बड़े होते तक में उनको फंड दे दे। कुछ लोगों का गोल होता है कि उनको डॉटर्स की मैरिज करनी है, तो ऐसे टाइम पीरियड्स में उनको फंड चाहिए, है ना। तो इस तरह से अलग अलग फाइनेंशियल गोल्स को मीट आउट करने के लिए भी फंडिंग चाहिए होती है और उसके पर्पस को ध्यान में रखते हुए भी लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं। और इसके लिए बहुत सारी स्कीम आती है जो फाइनेंशियल गोल को देखते हुए ना इन्वेस्टमेंट्स के ऑप्शंस आपको देती है कि ऐसे टाइम पीरियड के लिए आपको इतना फंड मिल जाएगा, ऐसे टाइम पीरियड के लिए आपको इतना फंड मिल जाएगा। इसी में इसी में बहुत सारी एल आई सी की स्कीम है, देखिए मनी बैक स्कीम्स, एल आई सी की मनी बैक, तो ये ये सारी स्कीम्स क्या है, ये सब आपको देती है फंडिंग कि आपके जो गोल्स हैं, फाइनेंशियल गोल्स हैं, जहाँ पे आपको पैसों की ज़रूरत पड़ने वाली है, उस टाइम तक आपको फंड इकट्ठा होके मिल जाए। तो ये भी एक ऑब्जेक्टिव होता है इन्वेस्टमेंट करने का कि आपके जो जो भी फाइनेंशियल गोल्स हैं, जो जो भी आपके Objectives हैं कि मुझे इस टाइम पे इतनी फंडिंग की ज़रूरत है, उसको मीट आउट करने के लिए आप इन्वेस्टमेंट करते हो। सो आई होप आपको क्लियर होगा। Wish you all the best. Thank you so much.